अस्सलाम वालेकुम दोस्तों CTT language Urdu paper first और पेपर सेकंड के लिए आज क्लास थ्री में हम लेकर आए हैं टॉपिक कौमी दरसियात का खाका 2005 इसके चंद अहम नुकात। तो देखते हैं इस टॉपिक के तहत कौन सी बातें पूछी जा सकती हैं। और सबसे पहले आगे बढ़ने से पहले आपने अब तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे हर नए आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए देखते हैं हम आगे बढ़कर कौमी दरसियात का खाका 2005 के अहम नुकात। सबसे पहला पॉइंट कि बच्चों की स्कूली ज़िंदगी उनकी बाहरी ज़िंदगी से हम आहंग होनी चाहिए। स्कूली ज़िंदगी और हकीकी ज़िंदगी के दरमियानी फासले ख़त्म होने चाहिए। समाज को तालीमी निज़ाम में मुनासिब कबूलियत मिलनी चाहिए। मुख्तलिफ़ मज़ामीन को एक दूसरे से अलग रखने और रट कर सीखने के तरीक़ेकार की भी हौसला शिकनी होनी चाहिए। यानी कि रट कर जो पढ़ने का सिस्टम है उसके बजाय समझ कर और ख़ुद से अखज़ करके सीखने वाली तालीम बनानी चाहिए। इसी के तहत आज जो चल रहा है स्कूलों में तश्कील इल्म का नज़रिया, मराठी में जिसे ज्ञान रचनावाद कहते हैं, वो इसी के तहत जारी है। तिफ़्ल मरकूज़ तालीमी निज़ाम को तक़वियत पहुँचाई जाए, चाइल्ड सेंटर्ड तालीम हो। असातिज़ा बच्चों को अपने तासुरात ज़ाहिर करने, ज़हनी सरगर्मियों और सवालों के ज़रिए सीखने की हिम्मत अफजाई करें। ये सब चीज़ें हम देख रहे हैं कि तश्कील इल्म का नज़रिया ज्ञान रचनावाद में मौजूद है। आप अपने नज़दीकी स्कूल में जाकर भी इसकी मालूमात ले सकते हैं। वैसे यूट्यूब पर भी तश्कील इल्म का नज़रिया ज्ञान रचनावाद अगर मराठी में डालें तो बहुत सारी चीज़ मालूमात आपको इसके तहत मिल जाएगी। हमें ये तस्लीम करना चाहिए कि अगर बच्चों को मौका, वक्त और आज़ादी दी जाए तो वह बड़ों से हासिल तजुर्बात की बुनियाद पर नई मालूमात मुरत्तब कर सकते हैं। बच्चों के अंदर तख्लीकी सलाहियत और पेशकदमी के रुझान को तभी फ़रोग़ दिया जा सकता है जब हम आमोज़िशी अमल में बच्चों को बहैसियत शरीक कार कबूल करें और उन्हें इल्म की एक मुअय्यना मकदार का ग्राहक मानना बंद कर दें कि बस हमें जो सिलेबस है इस सिलेबस को पढ़ाना है, ये बुक जो है हमारी निसाब की, इस निसाब की बुक को ख़त्म करना है, ये पढ़ा देना है, हमारा काम हो गया। ये चीज़ों को हमें बंद करना है और बच्चों के अंदर तख्लीकी सलाहियत के बच्चे के अंदर हमें अपने स्टूडेंट में से शायर, मुसन्निफ़, अदीब, सहाफ़ी, साइंसदान, मैथमेटिशियन, इन लोगों को, नेता, इन लोगों को बाहर किस तरह से हम निकाल सकते हैं, वो चीज़ हमें देखनी चाहिए।
स्कूल का निज़ामुल औक़ात लचीला होना चाहिए ताकि सरगर्मियों को मुकाम मिल सके। सिर्फ़ स्कूली सब्जेक्ट ही नहीं पढ़ाने चाहिए, दीगर जो स्पेशल पैदाइश रहती, जैसा कि कुछ शख्सियात की, तारीख़ी शख्सियात, कौमी शख्सियात, साइंसदान, मैथमेटिशियन, इनकी इनके यौम पैदाइश की मुनासिबत से अलग अलग प्रोग्राम, कौमी त्यौहार, ये सब चीज़ें के तहत तकरीरी मुकाबले, तहरीरी मुकाबले, क्विज़ कॉम्पिटिशन और इस तरह की दीगर सरगर्मियों को भी मुकाम मिल सके। इस चीज़ का भी हमें स्कूल के टाइम टेबल में लचीलापन उस तरह से रखना ज़रूरी है। अंदाज़ा क़द्र के तरीके भी इस बात का तअय्युन करें कि तालीमी अमल बच्चों में उकताहट और ज़हनी तनाव ना पैदा करे और इनकी स्कूली ज़िंदगी को मुअस्सर ना बनाए। हमारा एग्ज़ाम लेने का तरीका, हमारा टेस्ट लेने का तरीका ऐसा ना हो कि जिससे तलबा ज़हनी तनाव का शिकार हो जाए और एग्ज़ाम्स की वजह से, रिज़ल्ट की वजह से वो स्कूल से कट जाए, स्कूल से दूर हो जाए। इस तरह का हमारा अंदाज़ क़द्र भी नहीं होना चाहिए, इवालुएशन का मेथड ऐसा नहीं होना चाहिए। ज़बान की मुहारतें यानी सुनना, लिसनिंग, बोलना, स्पीकिंग, पढ़ना, रीडिंग और लिखना, राइटिंग की नशोनुमा मुख्तलिफ़ स्कूली मज़ामीन की तदरीस से होती है। इसलिए बच्चों के इल्म की तामीर में उनके बुनियादी किरदार को समझने की हमें ज़रूरत है। सालिसानी फार्मूला के निफाज के लिए नई पेश क़दमी की ज़रूरत है। बच्चों की मादरी ज़बान और क़बायली ज़बानों को भी ज़रिए तालीम के तौर पर मंजूरी दिए जाने की ज़रूरत है। नई एजुकेशन पॉलिसी में भी इसी बात को आगे बढ़ाया गया है और इसके ऊपर ज़ोर दिया गया है। हिंदुस्तानी समाज की कसीर लिसानियत को स्कूली ज़िंदगी के एक असासे के तौर पर लिया जाना चाहिए। ये थे कौमी दरसियात के ख़ाके के चंद अहम नुकात जिनके तहत सवालात पिछले इम्तहानात में पूछे जा चुके हैं। इसी के साथ साथ वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको आज के टेस्ट की लिंक मिल जाएंगी। उस टेस्ट के ज़रिए आप प्रैक्टिस कर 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 सकते हैं और जिससे आपको आसानी होंगी समझने के लिए कि एक ऑनलाइन इम्तिहान के तरीके के भी और आज के टॉपिक पर भी। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। शुक्रिया।